हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। आज के इस वीडियो में हम लोग kinetic energy के ऊपर कुछ numerical सॉल्व करेंगे। तो बच्चों, kinetic energy का फॉर्मूला क्या होता है? तो हम लोग जानते हैं kinetic energy का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी का स्क्वायर। यहाँ पे जो एम है वो मास होता है और वी जो होता है वो वेलोसिटी होता है। जो भी मास लीजिएगा वो आपको केजी में रखना है, ये आपको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, calculate the kinetic energy of body of mass two K G. आपको kinetic energy कैलकुलेट करना है, किसका? एक बॉडी है जिसका मास है दो K G, moving with a velocity of zero point one metre per second. यानी कि क्वेश्चन में मास दे रखा है टू के जी और जो वेलोसिटी दे रखा है वो है zero point one metre per second. Okay, तो kinetic energy का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? हाफ एम वी का स्क्वायर। तो देखिए मास भी दे रखा है, वेलोसिटी भी दे रखा है, जस्ट पुट कर दीजिए। तो फॉर्मूला हो गया हमारा हाफ एम वी का स्क्वायर, मास दिया हुआ है टू के जी और वेलोसिटी हमारा है zero point one metre per second. Okay, अब हम लोग फॉर्मूला लगा देते हैं। तो हाफ एम वी का स्क्वायर में हाफ के जगह हाफ रहने देंगे, जो मास है वो टू के जी दिया हुआ है और हमारा जो वेलोसिटी है वो है जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर। स्क्वायर का क्या मतलब हो गया बच्चों? जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर का मतलब हो गया zero point one into zero point one, इसको दो बार लिखना है। तो देखिए मैं नीचे लिख भी दिया हूँ, half two into zero point one into zero point one. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर दीजिए, टू टू कैंसिल हो रहा है तो मैं कैंसिल कर देता हूँ। अब हमारा बच गया zero point one into zero point one, तो इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा ना तो वो आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन जूल। तो बोल सकते हैं कि अगर एक बॉडी है जिसका मास है दो के जी और उसका वेलोसिटी जीरो पॉइंट वन है, तो उस केस में जो kinetic energy निकलेगा वो निकलेगा zero point zero one joule. Clear है बच्चों? चलिए सेकंड क्वेश्चन बनाते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, a bullet of mass eight gram is fired with a velocity of eighty metre per second, calculate its kinetic energy. Simple सा क्वेश्चन है, आपको मास दे रखा है, वेलोसिटी दे रखा है, आपको kinetic energy निकालना है। लेकिन आप यहाँ पे गौर कीजिए, जो मास है ना वो आपको ग्राम में है। मैंने क्या बताया, मास किसमें रखना है आपको, मास रखना है आपको केजी में। तो इसको पहले हमको कन्वर्ट कर लेना होगा केजी में, और वेलोसिटी हमारा सही है। तो देख सकते हैं कि मास जो है एट ग्राम, उसको मैंने कन्वर्ट कर दिया केजी में। तो केजी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, थाउजेंड से डिवाइड करना होगा, क्योंकि हम लोग क्या जानते हैं एक केजी का मतलब होता है थाउजेंड ग्राम। तो हमें ग्राम से केजी में जाना है ना, तो हम लोग थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। तो ये हो गया हमारा केजी में कन्वर्ट, और वेलोसिटी तो दे रखा है एटी मीटर पर सेकंड, आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे कि एट बाई वन थाउजेंड है, आप इसको डिवाइड करके भी लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट जीरो एट आएगा, सॉरी zero point zero zero eight आएगा, ठीक है। बट मैं अभी फिलहाल फ्रैक्शन में ही रहने देता हूँ।
तो चलिए हम लोग फॉर्मूला लगा देते हैं, हाफ एम वी का स्क्वायर, तो हाफ के जगह हाफ हो गया, मास हमारा निकला है एट बाई थाउजेंड, तो मैंने लिख दिया एट बाई थाउजेंड, और वेलोसिटी हमारा था एट्टी, तो मैंने लिख दिया एट्टी का स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब एट्टी को दो बार लिखना पड़ेगा। तो देख सकते हैं one by two into eight by thousand into eighty into eighty. अब यहाँ पे जो जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ नीचे का दो जीरो ऊपर का दो जीरो कैंसिल हो रहा है। अब यहाँ पे जो टू है उसको आप फोर से कैंसिल कर दीजिए, तो ऊपर में बच जाएगा आपका four into eight into eight और नीचे में बच रहा है टेन। तो ऊपर वाले टर्म को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो वो आएगा टू फिफ्टी सिक्स और फिर नीचे टेन से डिवाइड कीजिएगा तो वो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स जूल।